यार आज कॉपी ट्रेडिंग के ऊपर बात कर लेते हैं, क्या कहते हो? अच्छा, कॉपी ट्रेडिंग जो है ना पास्ट में इसके ऊपर हम वीडियो बना चुके हैं, लेकिन कॉपी ट्रेडिंग जो है वो होती फ्यूचर ट्रेडिंग के ऊपर है, ठीक है। अब काफ़ी सारे लोग चाह रहे हैं कि यार स्पॉट की भी कॉपी ट्रेडिंग होनी चाहिए। मुझे नहीं लगता कि काफ़ी सारे एक्सचेंजेस के अंदर ये ऑप्शन ही है, लेकिन एक एक्सचेंज है जिसके अंदर ये ऑप्शन मौजूद है कि आप स्पॉट की भी कॉपी ट्रेडिंग कर सकते हो, ठीक है। देखो एक बात माइंड के अंदर रख लो, फ्यूचर ट्रेडिंग एक ऐसी ट्रेडिंग है जिसमें आप बहुत सारे पैसे भी कमा सकते हो और आपका अकाउंट जीरो भी हो सकता है। आपको एक हकीकत बताना बहुत ही ज़्यादा जरूरी है, फ्यूचर ट्रेडिंग के अंदर अगर आप डाटा एक्सचेंजेस का निकालो तो 95% से ज़्यादा लोग लॉस करवा रहे होते हैं, और मज़े की बात उसमें बड़े बड़े एक्सपर्ट ट्रेडर्स भी होते हैं। खैर हम चूज़ करते हैं आज Bitget को। तो कॉपी ट्रेडिंग वाला जो सिस्टम है ना बड़ा अच्छा है, नो डाउट, ठीक है। टोटल इसके ऊपर मैं आपको Complete tutorial दे दूंगा कि आपने बंदा कैसे फाइंड करना है, ठीक है, उसकी कौन कौन सी चीज़ें देखनी है, और कुछ ऐसी चीज़ें भी बताऊंगा कि यार अगर आप ये वाली सेटिंग्स देख लेते हो या कर लेते हो ना तो आपको बिल्कुल लॉस होने के कोई चांसेस नहीं है, ठीक है, या कम से कम है, ठीक है। फ्यूचर ट्रेडिंग है बहरहाल रिस्क तो इसके अंदर रहता है, लेकिन एक लिमिट्स तो हैं बहरहाल। लॉस वो वाला कि पूरा अकाउंट जीरो ना हो, ठीक है, उससे आप बच सकते हो, लेकिन थोड़ा बहुत जो लॉस उसके चांसेस हो सकते हैं और प्रॉफिट के भी चांसेस हैं। देखो बात हम प्रॉफिट के लिए कर रहे हैं, लेकिन एक बात को माइंड में रख लो, हम बुरे से बुरे टाइम के लिए पहले रेडी रहते हैं, बजाय अच्छा सोचने के हम सबसे पहले बुरा सोचते हैं कि बुरे से बुरा क्या हो सकता है। क्यों? क्योंकि भाई हमें प्रॉफिट कम हो जाए ना हो it's okay, हम लॉस को अफोर्ड नहीं कर सकते, ठीक है। अब इसकी कॉपी ट्रेडिंग की पूरी इंजीनियरिंग आज हम कर लेते हैं, लेकिन उससे पहले देखो चाहे आपने दस डॉलर रखने हो, सौ डॉलर, हज़ार डॉलर, ये जानना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है कि जिस एक्सचेंज में आप पैसे रख रहे हो क्या वो इस काबिल है। तो थोड़ा बहुत एक्सचेंज के बारे में भी आपको जानना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। और उसके बाद Bitget की जो ऑफर अभी तक किसी ने अवेल नहीं की तो यार उसको आप ज़रूर अवेल कर लो। खैर नए लोगों के लिए है कि एक डॉलर के इक्वल जो है ना Shib आपको जस्ट ज्वाइन करने पे, KYC करने पे मिल जाएंगे, ठीक है। अभी के हिसाब से मेरे ख्याल से कोई 1.5 लाख Shib बन रहा है, ठीक है। अभी जो है ना स्क्रीन के ऊपर आ जाओ और से देख लो, हमेशा ये वीडियो आपके काम आएगा, ठीक है। सीधा हम आ जाते हैं ऐप के ऊपर। ऐप पे आने के बाद आप यहाँ पे जाओगे सीधा कॉपी ट्रेडिंग के अंदर, ठीक है। जो न्यू लोग हैं जिन्होंने नहीं ज्वाइन किया, मैं फिर बता दूं कि वन डॉलर के इक्वल आपको Shib मिलेंगे। रेफरल कोड और लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, ठीक है। मेरी पिक्चर भी वहाँ पे लिखी हुई बनी हुई आपको आ जाएगी, उससे आप अकाउंट क्रिएट करोगे, उसके बाद KYC करोगे, यानी कि अपना आईडी कार्ड वेरीफाई वगैरह करोगे, और उसके तीन से चार दिन के अंदर अंदर, दो से चार दिन के अंदर अंदर आपको खुद ब खुद स्पॉट के अंदर रिसीव हो जाएंगे। ये मैंने नहीं देने, ये उन्होंने देने हैं। जिन लोगों ने ये किया हुआ है 25 मई के बाद, उनको अगर अभी तक नहीं मिले तो यार मैंने डिस्क्रिप्शन के अंदर एक लिंक दिया है, फॉर्म दिया है, जो कि उन्होंने मुझे Bitget वालों ने दिया है कि जिस बंदे को रिसीव नहीं हुआ वो form fill करे, मसला हल कर दिया जाएगा, ठीक है। अच्छा अभी आ जाओ कॉपी ट्रेडिंग के अंदर आ जाओ, ठीक है। अब Bitget के अंदर जो मुझे अच्छी चीज़ लगी कॉपी ट्रेडिंग के अंदर भाई, वो लगी मुझे स्पॉट की कॉपी ट्रेडिंग है। ये देखो यहाँ पे स्पॉट भी है, मतलब फ्यूचर की तो हर जगह होती है ना, लेकिन यहाँ पे स्पॉट भी है, ठीक है। और इसी के अंदर आपको ऊपर जो है ना ये तीन ऑप्शनें देखने को मिल जाएंगी, जिसमें फ्यूचर, स्पॉट और बोट की ऑप्शन है, ठीक है। स्पॉट में क्या होगा कि जो आपका मास्टर ट्रेडर होगा वो कोई भी कॉइन बाय करेगा, यहाँ पे आपका भी कॉइन बाय हो जाएगा, ठीक है। वो सेल करेगा, आपका कॉइन सेल हो जाएगा। और बोट के अंदर क्या होगा कि बोट का आपको पता ही है, उसके अंदर आप स्ट्रेटजी वगैरह बना के, क्योंकि बोट इसका बड़ा इंटरेस्टिंग है। इसके अंदर जो है ना एक तो यहाँ पे आपको टॉप पे बंदे नजर आ रहे हैं, ठीक है। इनकी एक एक चीज़ आपको ये जो नजर आ रहा है ना, ये सारी सेटिंग्स, ये एक एक चीज़ मैं आपको बताता हूँ, ठीक है। लेकिन अभी मैं ज़रा बैक कर लूँ, क्योंकि इन्होंने जो फ्रंट पे आपको बंदे दिखाए हुए हैं ना ओवरव्यू के ऊपर ही, ठीक है। ये इनका प्रॉफिट बड़ा अच्छा मुझे लग रहा है, जैसे कि जैसन है, ठीक है, और ये नीचे भी हैं, ये स्पॉट के इन्होंने यहाँ पे शो कराए हुए हैं, ठीक है। ये पहले वाले को ओपन कर लो, ठीक है। अच्छा, सबसे पहले ये बात माइंड में रख लो कि अब अगर आप इसके अंदर करने ही लगे हो ना तो एक्सचेंज के बारे में आपको थोड़ा बहुत पता होना चाहिए, वरना बाद में क्या होता है, हम वीडियो तो बना देते हैं लेकिन लोग क्वेश्चन पूछते रहते हैं कि साकी भाई इसके अंदर पैसे रखना सेफ है नहीं है, तो एक्सचेंज का क्या सीन है। तो Bitget के बारे में वैसे खुद ही गूगल में सर्च कर लो तो ये फ्यूचर ट्रेडिंग के अंदर छठे नंबर पर जा रही है, ठीक है। स्पॉट के अंदर इसकी जो रैंकिंग बनेगी वो नौवें नंबर पर आएगी, ठीक है। ये आपको नीचे नजर आ रही है Bitget नाइन्थ नंबर पे, तो मतलब टॉप टेन के अंदर आ रही है, लेकिन इनके जो नंबर्स होते हैं ऊपर नीचे होते रहते हैं। कॉइन की गो पे भी आप इसकी रैंकिंग चेक कर सकते हो, दोनों वेबसाइट पे जो है ना रैंकिंग वेरीफाई हो जाती है कि ठीक है सही बताई नहीं बताई। का फेवरेट फुटबॉलर मेसी, वो भी इनका पार्टनर है। ये जो फुटबॉल क्लब है इनका, उसके साथ भी इनकी पार्टनरशिप है। एक्सचेंज अपने आपको प्रूफ करने में लगी हुई है कि भैया आपने जो पैसा दिया है वो हमने रखा हुआ है। तो इसी तरह Bitget वालों ने भी यही बोला कि यार आपने जितने पैसे इसमें लगाए हुए हैं हंड्रेड परसेंट हमारे पास रिजर्व पड़े हैं और हम हर महीने उसको पब्लिश करेंगे कि कितना पैसा लोगों ने लगाया और कितना हमारे पास रिजर्व पड़ा के ऊपर ही ट्रस्ट करना पड़ता है, ट्रांसपेरेंट हंड्रेड परसेंट तो होता नहीं है। बाकी एक्सचेंजेस की तरह सारे इसके अंदर फीचर्स मौजूद हैं, जैसे कि लॉन्च पैड हो गया, लॉन्च पूल हो गया, ग्लोबल बोनस जो है ना। आप आ जाओ अपनी कॉपी ट्रेडिंग के ऊपर। सबसे पहले हम फ्यूचर ट्रेडिंग को देख लेते हैं, फिर हम स्पॉट को देखेंगे, ठीक है। फ्यूचर्स में चले जाते हैं, यहाँ पे जो सामने शो हो रहा है, ठीक है। पहले तो एक बात माइंड में रखो कि ये पाँच सौ बंदों को ज्वाइन करा सकता है, तो मैक्सिमम पाँच सौ बंदे ज्वाइन करा चुका है, तो इसको भी हम ज्वाइन तो कर नहीं सकते, लेकिन स्लॉट रिमाइंडर पर क्लिक करके हम ये जरूर कर सकते हैं। जैसे मैं इस पर क्लिक करूंगा क्या होगा कि जैसे ही पाँच सौ में से एक बंदा कम होगा ना, ये मुझे रिमाइंड कर देगा। आपको नजर आ रहे हैं इसके टोटल ऑर्डर्स तीन हज़ार पैंसठ इसके ऑर्डर हैं, पाँच सौ इसके फॉलोअर हो चुके हैं, ठीक है। अगर ओवरव्यू में जाते हो तो यहाँ पे आपको इसका ग्राफ बना हुआ नजर आ रहा है कि इसका प्रॉफिट कितना हुआ है, ठीक है। अच्छा, अगर आप इसके को थोड़ा सा बैक करो ना तो ये देखो आपको एक चीज़ को आपको समझना बड़ा ज़रूरी है कि देखो यहाँ पे आपको प्रॉफिट शो करा रहा है nine hundred thirty two percent, यानी कि तकरीबन नौ सौ परसेंट, नाइन एक्स ये कह रहा है जी प्रॉफिट बन चुका है। लेकिन ये हकीकत नहीं है। ये जो प्रॉफिट यहाँ पे आपको शो हो रहा है इसका मतलब ये हरगिज़ नहीं है कि सौ डॉलर लगाओगे तो नौ सौ डॉलर बन जाएगा, हज़ार डॉलर लगाओगे तो नौ हज़ार डॉलर बन जाएगा, ठीक है। एग्जैक्ट जो डाटा जो नज़र आना चाहिए यहाँ पे ट्रांसपेरेंट, वो भाई नज़र नहीं आ रहा, ठीक है। जो इसकी अच्छी चीज़ें हैं वो भी डिस्कस करेंगे और जो बुरी चीज़ें हैं उसको भी ऑफकोर्स करना पड़ेगा डिस्कस। अब इसके प्रॉफिट की कुछ परसेंटेज आप किस तरह पता लगा सकते हो कि यार कितना बंदे को प्रॉफिट हो रहा है कितना नहीं, ठीक है। अब इसमें यहाँ पे इन्होंने टाइम दिया हुआ है कि जी पिछले सात दिन का ये आपको रिकॉर्ड नज़र आ रहा है, ठीक है। अगर मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ, छः तारीख को जो है ना नौ सौ तीस परसेंट था प्रॉफिट, ठीक है, और अभी जो है ना वो नौ सौ बत्तीस परसेंट प्रॉफिट हो गया। तो एक हफ्ते में तकरीबन दो परसेंट इसके प्रॉफिट की जो परसेंटेज बढ़ी है ना, यहाँ से आप अंदाज़ा लगा सकते हो। दिखाया क्या जा रहा है, लेकिन असल में देखो एक हफ्ते में दो परसेंट प्रॉफिट बना, जो कि वैसे बुरा नहीं है। लास्ट मंथ यहाँ पे क्लिक करके देख लेते हैं, ठीक है। ये जो चीज़ें हैं ना, ये आपको इसको पूरा समझने में और डिसीजन लेने में फ़ायदा देंगी। आप समझो ये कितनी तारीख को, चौदह तारीख को, चौदह मई को ये स्टार्ट हुआ था और इसका प्रॉफिट परसेंटेज यहाँ पे शो हो रही है नौ सौ चौबीस, ठीक है। और अगर आप एंड में यहाँ पे आ जाते हो तो यहाँ पे नौ सौ बत्तीस इशारिया पंद्रह शो हो रही है, ठीक है, तो आठ परसेंट, ठीक है। तो अगर इससे कैलकुलेट किया जाए तो यार पूरे एक महीने में आठ परसेंट इसकी परसेंटेज बढ़ी है और आठ परसेंट बुरी नहीं है। अगर आपने सौ डॉलर लगाया हुआ था तो आठ डॉलर प्रॉफिट बना है, तो ठीक है, कम अमाउंट है तो ज़ाहिर है फिर कम लगेगा, लेकिन अगर आपने हज़ार डॉलर लगाया था तो अस्सी डॉलर यहाँ पे लोगों का प्रॉफिट बना होगा। तो यहाँ पे जो है ना प्रॉफिट एंड लॉस आपको शो करा रहा है अमाउंट के अंदर, ठीक है। अब ये भी आप देख लो, यहाँ पे मंथ का ही हम करके देख लेते हैं। तो इन चीज़ों को देखो ग्राफ तो बड़ा अच्छा शो करा रहा है कि यार ऊपर को जा रहा है, ठीक है। अब इसको आपने गौर से देखना है क्योंकि आपको दोबारा जो है ना कॉपी ट्रेडिंग किसी भी एक्सचेंज के अंदर, देखो सबसे ज़्यादा डिटेल में इधर ही है, आपको समझने में बड़ी हेल्प होगी, आप किसी किस्म के जो है ना वो मसले में भी नहीं फंसोगे, अगर आप करोगे तो अच्छे तरीके से करोगे, किसी ट्रैप में भी नहीं फंसोगे। अच्छा, ये तकरीबन जो है ना थ्री पॉइंट फोर के यानी कि चौंतीस सौ डॉलर थे चौदह तारीख को, ठीक हो गया। और अभी जी इसके पास कितने डॉलर हैं, थ्री पॉइंट नाइन थ्री के, ठीक है, यानी कि तीन हज़ार नौ सौ तीस डॉलर हैं अभी, ठीक है। चौंतीस सौ से और इतने हैं तो तकरीबन जो है ना वो पाँच सौ तीस डॉलर का प्रॉफिट बना है इसके अकाउंट के अंदर पूरे महीने के अंदर, ठीक है। तो, तो बुरा तो नहीं है वैसे, ठीक है, बुरा नहीं है। अगर आपने मान लो तीन सौ डॉलर लगाया होता तो अभी आपका तकरीबन पचास साठ डॉलर प्रॉफिट बना होना था पूरे महीने के अंदर, तो इतना ज़्यादा भी नहीं है, लेकिन ठीक है, आठ परसेंट ठीक हो गया। अब आगे नीचे आ जाओ, नीचे आपको ये पता चलेगा कि इसने ट्रेड किस किस के अंदर किया हुआ है। ये जिसने इथीरियम के अंदर, बिटकॉइन के अंदर फिफ्टी फिफ्टी ट्रेड किया हुआ है, ठीक है। अब ये नीचे जो है ये भी इंटरेस्टिंग चीज़ है कि आप डॉट किसी भी डॉट पे क्लिक करोगे आपको ये पता चलेगा कि कौन सी ट्रेड कितना टाइम लेके बंद हुई, ठीक है। जैसे किसी डॉट पे क्लिक कर लो, ये मैंने क्लिक किया तो ये आ रहा है जी होल टाइम इस ट्रेड का था तेईस घंटे, प्रॉफिट इसमें बना तीन यूएसडी, ठीक है। तो ऐसे ही देखते जाओ आप, ये देखो इसका आठ घंटे था, दो शरिया छियालीस प्रॉफिट बना। रेड वाली भी आपको अक्सर में शो होंगी, इसकी रेड नहीं शो हो रही, इसका सिर्फ प्रॉफिट बना है इस बंदे का, हंड्रेड परसेंट प्रॉफिट में जा रहा है। तो रेड वाली शो होंगी, उसमें ये नजर आ रहा होगा कि लॉस हुआ है, ठीक है। और देखो प्रॉफिट जो है ना कितनी छोटी छोटी परसेंटेज प्रॉफिट की, एक एक दो दो डॉलर। तो इससे ये पता चलता है कि ट्रेड जो है ना कोई बहुत बड़ी ये ले नहीं रही, ठीक है। इसका आ रहा है वॉल्यूम दिनों के हिसाब से आ रहा है कि छः तारीख को टेन के था। ये जो आपको सेटिंग आ रही है ना, इसको आपने दोनों को तीस दिन का करके देख लेना, ठीक है। खैर अब हम चलते हैं अगले पेज के ऊपर, ठीक है। ये इसका अगला पेज है स्टैट्स का, ठीक है। स्टैट्स के अंदर आ जाओ। अब इसमें जो है ना आपको रोई शो करा रहा है, ठीक है, नौ सौ बत्तीस। और आपको पता है, अब इसका ये भी देखना लाजमी है कि दो सौ नब्बे दिन पहले इसने ज्वाइन किया है। अब ये चीज़ मुझे भी कंफर्म नहीं हुई कि नौ सौ, दो सौ नब्बे दिन पहले इसने Bitget को ज्वाइन किया या इसका ये जो पूरा स्टैट चल रहा है ये दो सौ नब्बे दिन का चल रहा है, ये मुझे भी नहीं पता। पिछले तीस दिन की ये हिस्ट्री दिखा रहे हैं, जो कि अच्छी बात नहीं है, जो कि गलत बात है। और मेरे ख्याल से एज अ ट्रेडर जो मैं समझता हूँ, कभी भी हमें तीस दिन की हिस्ट्री से बंदे का पता कोई नहीं चलता, क्योंकि शुरू में हर बंदा प्रॉफिट बना भी लेता है। तो जिस बंदे को आप देख रहे होते हो ना, यार ये बंदा बड़े अरसे से कारोबार कर रहा है पिछले दस साल से और कामयाबी से कर रहा है, तो आप उसके साथ पैसे लगाते हो। तो ये जो है ना एक नेगेटिव पॉइंट इसके अंदर नजर आया। खैर अगली चीज़ आ गई यहाँ पे ड्रा डाउन। बाकी इसकी मैंने हकीकत आपको बता दिया क्या है, ठीक है, आपने कैसे प्रॉफिट का पता लगवाना है, ठीक है। अब ये जो है इतना ज़्यादा शो करा रहे हैं, पता नहीं किस तरह करा रहे हैं, क्या इनका सीन है। अच्छा ड्रा डाउन को देख लो, ये इसका शो हो रहा है एक परसेंट से नीचे, ठीक है। अब ड्रा डाउन क्या होता है? ड्रा डाउन ये होता है कि यार अकाउंट मैक्सिमम कितने लॉस में कितने माइनस में गया था। अब इसकी मिसाल आप यूँ ले सकते हो कि यार आपने सौ डॉलर लगाए, ठीक है, और आपने ट्रेड किया, ट्रेड चली गई, आपका अकाउंट सौ डॉलर से चला गया नाइन्टी फाइव डॉलर पे या नब्बे डॉलर पे चला गया, ठीक है। तो उसके बाद क्या हुआ, बाद में प्रॉफिट में भी आ गया, आया नहीं आया अलग बात है, लेकिन चलो मान लो आ गया जी एक सौ दस डॉलर हो गए। अब हम आपके अकाउंट की हिस्ट्री देखेंगे कि यार इसने दस डॉलर प्रॉफिट तो बनाया है, जैसे ये जो बंदा है इसने प्रॉफिट तो बनाया हुआ है, लेकिन इसका कभी लॉस जब हुआ था या लॉस में जब अकाउंट गया था तो कितना नीचे गया था, तो आपका नब्बे पे गया था तो हम बोलेंगे जी दस डॉलर नीचे गया था सौ में से, मतलब दस परसेंट। तो आपका जो है ना माइनस दस निकलेगा ड्रा डाउन, ठीक है। तो इससे पता चलता है। अब जैसे मान लो कि आपने सौ डॉलर लगाया और आपका अकाउंट चला गया जी सिक्सटी परसेंट लॉस में चला गया, ठीक है, माइनस सिक्सटी अगर आपका अकाउंट हो गया ना, तो कल को क्या होगा कि वापस ऊपर आगे कॉइन, ठीक है, वापस आगे मार्केट और आप प्रॉफिट में आ गए। लेकिन जब मुझे ये पता चलेगा ना यार आप एक टाइम पे इतना नीचे भी गए थे, तो मैं डर जाऊंगा, मैं आपके साथ काम नहीं करूंगा कि यार प्रॉफिट तो इसने बना लिया लेकिन ये तो लॉस भी हो सकता था, ये तो बचत होगी इसकी। तो ड्रा डाउन से हमें ये पता चलता है कि यार कितने एक रिस्क के अंदर ये बंदा जाता रहा पास्ट में, ठीक है। तो इसका तो एक परसेंट से भी नीचे है, इसका तो ऐसे है कि आपने सौ डॉलर लगाया था तो माइनस एक तक गया, ठीक है। टोटल ट्रेड जो है ना चौदह हज़ार आठ सौ इकतालीस ट्रेड ये कर चुका बंदा, टोटल इसको प्रॉफिट हुआ है थर्टी नाइन हंड्रेड, ठीक है। विन रेट इसका एटी एट पॉइंट नाइन चल रहा है, यानी सौ में से इसकी अट्ठासी जो ट्रेड्स होती हैं, एटी नाइन ट्रेड्स होती हैं, वो प्रॉफिट में जाती हैं, ग्यारह ट्रेड लॉस में जाती हैं। लेकिन जनाब औरों की पिछले पूरे महीने में कोई लॉस की ट्रेड नहीं नजर आ रही हमें, ठीक है। और इसका ड्रा डाउन भी देखो कितना कम नजर आ रहा है हमें। आगे आ जाता है ए यू एम. अब ए यू एम क्या होता है? एसेट अंडर मैनेजमेंट, कि लोगों ने जो पैसा लगाया हुआ है ना इसके साथ, ये पाँच सौ बंदों ने जो पैसा लगाया हुआ है ऊपर जो पाँच सौ बंदे इसके फॉलोअर हैं, उन्होंने जो पैसा लगाया सबका पैसा मिला के ये वन पॉइंट एट मिलियन लगा हुआ है इसका। अब ये जो प्रॉफिट बना है ना, ये वन पॉइंट एट मिलियन पे नहीं बना, ये इसकी अपनी इन्वेस्टमेंट पे बना है। इस वन पॉइंट एट मिलियन पे जो बना है वो अलग है, ठीक है। बहुत सारी चीज़ें यार इसमें ट्रांसपेरेंट होनी चाहिए थी लेकिन नहीं है। तो यहाँ से आपको ये नज़र आ गया। अब ये सारी चीज़ें बड़ी ही ज़्यादा अच्छी नज़र आ रही हैं, लेकिन चलो मैं आपको बता ही देता हूँ कि इसके अंदर भी आपको गौर करने की ज़रूरत है कि जो आपको ये नज़र आ रही है असल में इतना नहीं है, असल में तो ये आठ परसेंट है एक महीने का, ठीक है। पिछले महीने शायद बीस परसेंट हो, लेकिन ऐसा तो नहीं होगा कि पिछले महीने जनाब सात सौ परसेंट होगा। अच्छा, उसके बाद ड्रा डाउन की समझ आ गई, लेकिन ड्रा डाउन इतना कम क्यों नज़र आ रहा है कि ये लोग क्या करते हैं कि जब इनको माइनस में जाती है ट्रेड, ये लोग मज़ीद उसके अंदर पैसा डालते जाते हैं, ठीक है। जैसे मान लो कि आपने सौ डॉलर लगाया, ठीक है, ये चीज़ें समझने वाली हैं, इनको समझ लोगे ना तो आपको आने वाले टाइम में वैसे भी सारी ट्रेडिंग वगैरह की समझ आ जाएगी। आपने जो है ना सौ डॉलर लगाया, ठीक है, आपका माइनस पचास डॉलर हो गया, ठीक हो गया। आपका ड्रा डाउन जो है ना वो माइनस पचास परसेंट पे चला गया, ठीक हो गया। अब आप लोगों को कम दिखाना चाहते हो, आप क्या करोगे, एक हज़ार डॉलर का डिपॉजिट कर दोगे। अब एक हज़ार डॉलर डिपॉजिट किया आपने, लॉस तो सिर्फ पचास, लॉस तो सिर्फ पचास ही है, ठीक है। तो एक हज़ार डॉलर का पचास कितने परसेंट बनता है, माइनस पाँच परसेंट, ठीक है। तो यहाँ पे शो हो जाएगा आपको जी, यहाँ पे शो हो जाएगा माइनस पाँच परसेंट जी, ठीक हो गया। यानी कि आपने मज़ीद पैसा डाल दिया, असल में आप बहुत गंदा खेले हो, आप फिफ्टी परसेंट माइनस में हो, लेकिन आपने फनकारी लगाई कि आपने मज़ीद पैसा डाला, लोगों को बनाया बेवकूफ़। ये सारे पेयर्स इसने बताया कि किन किन पेयर्स के ऊपर ये कर सकता है ट्रेड, ठीक है, लेकिन असल में वो दो पे किया उसने पिछले महीने में। उसके बाद आगे आ जाती है आपकी ऑप्शन जी ऑर्डर्स की, ठीक हो गया। ऑर्डर्स के अंदर आप आ जाओ, ऑर्डर्स में आप आओगे तो आगे दो ऑप्शन आ जाती हैं, करंट ऑर्डर्स और हिस्ट्री। करंट ऑर्डर्स में कुछ नहीं नज़र आ रहा, जो अभी इसने ट्रेड्स ओपन किया वो नज़र नहीं आ रही, जबकि आने चाहिए ताकि पता चले यार ये बंदा अभी कितने लॉस में कितने प्रॉफिट में है। तो इसकी पास्ट की जो ट्रेड्स हैं उसको हम यहाँ पे देख सकते हैं कि ये देखो छठा महीना तेरह तारीख, आज चौदह है ना, तो ये तेरह तारीख की ट्रेड्स हैं, ठीक है। तो ये प्रॉफिट में क्लोज हुई हुई हैं।
सारी की सारी प्रॉफिट में क्लोज हुई हुई हैं, ठीक है, और कोई भी ट्रेड इसकी माइनस में क्लोज नहीं हुई हुई, ठीक है। अब ये एक अच्छी बात है कि प्रॉफिट में सारी क्लोज हुई हैं, लेकिन इसकी भी हकीकत आप जान लो कि जब ये लोग माइनस में जाते हैं ना तो ये लोग अपनी ट्रेड को क्लोज नहीं करते, ठीक है। ये लोग उसको ऐसे ही पड़ा रहने देते हैं, मजीद पैसा डालते रहते हैं, क्योंकि अगर ये क्लोज करेंगे ना ट्रेड को तो इनका ये जो इतना अच्छा पोर्टफोलियो बना हुआ है ना, लोग धड़ाधड़ जुड़ रहे हैं, वो जुड़ेंगे नहीं, ठीक है। तो मैं आपको हरगिज़ ये नहीं कह रहा कि यार ये सही चीज़ नहीं है, इसको ना करो, लेकिन इन चीज़ों को जान के रखो। दिमाग में जब चीज़ें होंगी ना तो फिर दिमाग में लालच नहीं आएगा कि यार इसको ज्वाइन कर लिया तो पता नहीं क्या हो जाएगा, ठीक है। होगा प्रॉफिट, लेकिन जितना दिखाया जा रहा है उतना नहीं होगा। और ये बंदे ठीक हैं, लेकिन जितने दिखाए जा रहे हैं ना कि प्रॉफिट में जा रहे हैं उतने ठीक नहीं है। अब आप एक ट्रेड लगाते हो, वो ट्रेड लॉस में चली जाती है, आप उसको तीन महीने बंद नहीं करते, तभी तो ये दिखा नहीं रहा अपने करंट ट्रेड्स, आपने तीन महीने उसको बंद ही नहीं किया ट्रेड्स को, ठीक है, तो वो बाद में प्रॉफिट में आ ही जाएगी। लोगों को आप बोलोगे लो जी चार ट्रेड लगाई, चार चारों प्रॉफिट में, उनको क्या पता छः महीने बाद तुम्हारी लॉस में जलील होने के बाद प्रॉफिट में वापस आई हैं, ठीक है। तो ये सारा मामला है, इसलिए इसको जो है ना समझना आपके लिए ज़रूरी है। अब इसके अंदर एक और ये लोग चीज़ क्या करते हैं, देखो मैं चारों साथ साथ ही मैं आपको बता दूं कि लोगों को ना इसके अंदर 95% लोगों को कॉपी ट्रेडिंग के अंदर जो है ना लॉस हो रहा होता है, और bitget में बड़े लोग करते हैं उनको बड़ा लॉस हुआ है। अब उस लॉस की वजह क्या है, यहाँ पे लॉस शो नहीं हो रहा। जैसे अब जैसन है ना, जैसन को फॉलो करने वाले बड़े लोगों को लॉस हुआ होगा, लेकिन जैसन को नहीं हुआ। उसकी वजह वही है कि तुम लोगों ने लगाया सौ डॉलर, आपका भी सौ था, इसका भी सौ था, ठीक है। ट्रेड चली गई जी माइनस फिफ्टी पे, ठीक हो गया। उसके बाद ट्रेड चली गई माइनस अस्सी पे, अस्सी परसेंट माइनस में चला गया। अब इसने क्या किया जनाब ने, इसने सौ डॉलर और डाल दिया बीच में कि यार अगर बीस डॉलर बाकी भी गए तो मेरा अकाउंट जीरो हो जाएगा। इसने पाँच सौ डॉलर डाल लिया, हज़ार डॉलर डाल लिया इसने। क्यों? क्योंकि जो हमारा बैलेंस होता है ना फ्यूचर में, यही मसला है, उसने जीरो हो जाना होता है। ये डाल लेगा पैसे, अब आपके पास तो होंगे नहीं पैसे मजीद, वरना तो क्या होता है कि अकाउंट जीरो होने लगे तो पैसे डालो तो थोड़ी बचत हो जाती है आपकी, ठीक है। अगर आपका सौ डॉलर का अकाउंट नाइन्टी नाइन पे, नाइन्टी फाइव पे, नाइन्टी पे पहुंच गया ना, लिक्विडेट होने लगा है, तो आप उसमें अगर सौ डॉलर और डाल दोगे ना तो अचानक आपको नजर आएगा जी फोर्टी परसेंट माइनस है, फिर आपके पास थोड़ा बैलेंस होगा, ठीक है। उसका नुकसान ये भी होता है कि बाकी जो पड़ा है वो भी जा सकता है, लेकिन आप ये पैसा इतना डाल देते हैं, इनके पास वाधू पैसा होता है, ये पैसा इतना डाल देते हैं कि इनको लॉस होता नहीं, आपका अकाउंट जीरो होता जाता है, ठीक है। और होता क्या एट दी एंड इनकी ट्रेड प्रॉफिट में बंद होती है और आपको ये नजर आता है देखने में, वाह जी बड़ा अच्छा प्रोफाइल है। अब हमने इसको सेटिंग में आपको बताऊंगा इसको आपने करना कैसे, अगर आपने करना है तो कुछ लिमिट्स इस तरह की लगानी है, लेकिन फिर भी लॉस के चांसेस तो उसमें भी होंगे, प्रॉफिट के भी होंगे, लॉस के होंगे, लगा भी लेते हैं। यहाँ पे सौ डॉलर मैंने भी डिपॉजिट कर दिया इसमें चेक करने के लिए, ठीक है। पास्ट में भी हम इसको चेक कर चुके हैं, ठीक है। वैसे मुझे इसकी जो बॉट वाली ट्रेडिंग है ना उससे थोड़ा बेहतर फायदा हुआ था। इसके अंदर अक्सर लोग ट्रेड ही नहीं लगा रहे होते, ठीक है, वो चीज़ भी हमने देखनी होती है। अच्छा, इसी जैसन के अंदर ही आ जाओ, एक और चीज़ मैं आपको बता दूँ, ऑर्डर्स के अंदर हम चले गए थे, ठीक है, फॉलोअर्स के अंदर चले जाओ, यहाँ पे फॉलोअर नज़र आ रहे हैं और आप टॉप फिफ्टी फॉलोअर नज़र आ रहे हैं, और इस बंदे को पचास हज़ार डॉलर ये कह रहे हैं प्रॉफिट हुआ है, ठीक है, और इसका तकरीबन दो लाख और नाइन्टी टू थाउजेंड डॉलर है, यानी तीन लाख डॉलर इसका डिपॉजिट है और पचास हज़ार डॉलर इसको प्रॉफिट हुआ है, ये सबका आ रहा है, ठीक है। कि जो करंट ट्रेड्स है ना, ठीक है, और हिस्ट्री, इनको देख के ये पता चलता है कि आजकल ये बंदा ट्रेड कर रहा है कि नहीं कर रहा। अक्सर क्या होता है, हिस्ट्री उसकी अच्छी है सारी, आप फॉलो उसको कर लेते हो, लेकिन उसने पिछले तीन हफ्ते से ट्रेडिंग ही छोड़ी हुई है, तो उसके लिए करंट ट्रेड्स नज़र भी आ रही हो बंदे की और ओपन भी हो। इसकी ओपन तो होंगी, पता नहीं लॉस में होंगी तभी दिखा नहीं पा रहा है, ठीक है। अब जो है ना आप यहाँ पे ऊपर आ जाओ, फ्यूचर के ऊपर क्लिक कर लो, ठीक है, और ये आपको सारे बंदे नज़र आ रहे हैं, ठीक है। अब मैंने जितना आपको समझा दिया है ना, अब मेरे ख्याल से मुझे कोई बंदा इधर खोल के दिखाने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। बस एक चीज़ आप देख लो कि ये देखो ऊपर से इन बंदों का नज़र आ रहा है कि इसका जो ना तकरीबन ढाई सौ इसका प्रॉफिट, ढाई सौ परसेंट इसका प्रॉफिट है, ठीक है।
और लास्ट तीन हफ्ते का जो प्रॉफिट है fifty three thousand, oh my god. उसके बाद विन रेट जो इसका आ रहा है जी वो हंड्रेड परसेंट आ रहा है कि जो ट्रेड कर रहा है प्रॉफिट में जा रही है। और सात लाख उन्नीस हज़ार अभी तक इसमें डिपॉजिट हो चुका है और ये इन सब का मिला के ये प्रॉफिट इसको बनना है, ठीक है। पच्चीस सौ कुछ ट्रेड हो चुकी हैं, टोटल जो प्रॉफिट बना है तकरीबन एक लाख बना हुआ है, ठीक है। टोटल प्रॉफिट इतना बना है और पिछले तीन हफ्ते का इतना बना हुआ है, ठीक है। अब इसके ऊपर हम क्लिक करते हैं, लेकिन यहाँ पे देखो हज़ार बंदों को ज्वाइन करा सकता है, नाइन एटी एट बंदे ऑलरेडी ज्वाइन हुए हुए हैं, ठीक है। इसको मैं कॉपी पे क्लिक करता हूँ, ठीक है। अब ये हो रहा है ज्वाइन, इसको हम ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पे अगर आप स्टैट के अंदर आते हो ना तो एक चीज़ आप नोट करो कि ये हज़ार बंदों को ज्वाइन करा सकता है, ठीक है। अभी नौ सौ नब्बे बंदे ज्वाइन हुए हैं, जिसमें से भी दो अभी अभी हुए हैं। और यहाँ पे नज़र आ रहा है टोटल कॉपी ट्रेडर्स जिन्होंने कॉपी किया वो है पच्चीस सौ। तो यहाँ पे तो हज़ार है, पच्चीस सौ कैसे आ रहे हैं? मतलब हज़ार, मतलब पंद्रह सौ बंदा इसको ट्राई करके वापस जा चुका है। कि लोग आते हैं तो ज़ाहिर है जिनको नुकसान होता है या मसला होता है वो वापस भी जाते हैं, और ये टोटल यहाँ काउंट होते रहते हैं। अब एक दिन क्या होगा कि यहाँ पे जनाब इतने ही होंगे, यहाँ पे शायद पच्चीस हज़ार हों, ठीक है। तो इसका मतलब ये हो कि चौबीस हज़ार बंदा इसको ट्राई करके जा चुका है, वो इसे शायद सेटिस्फाई नहीं है, ठीक है। खैर अब मैंने आपको सारी चीज़ें बता दी हैं। अब किसी एक बंदे को हम कॉपी कर लेते हैं, इवन कि हम इसी को कर लेते हैं, ठीक है। अब कॉपी के अंदर क्या क्या चीज़ें हैं, ये दो दो ही कॉइन को ज़्यादातर लोग कर रहे होते हैं, ठीक है। अब इसमें से आप ये भी सिलेक्ट कर सकते हो कि यार मैं बस एक को ही करना चाहता हूँ, ठीक है। जैसे कि मान लो आप इसको डिसलेक्ट कर दो, ठीक है, ये आपने डिसलेक्ट कर दिया और ये आ गया थीरियम। अच्छा, उसके बाद दोनों को भी कर सकते हो आप, कोई मसला नहीं है, लेकिन ये कि ज़ाहिर है पैसे फिर डबल चाहिए होंगे, कम से कम आपको दस डॉलर चाहिए एक कॉइन को करने के लिए, तो दो हैं तो फिर बीस डॉलर हो जाएंगे आपके, कम से कम होने ज़्यादा ही चाहिए। देखो कम पैसे होंगे जल्दी लिक्विडेट हो जाओगे आप, पैसे ज़्यादा होंगे फिर ही फ़ायदा होगा। और मसला ये भी है कि ज़्यादा पैसे भी लिक्विडेट हो सकते हैं, लेकिन उसका मैं सोल्यूशन आपको बताता हूँ। अब नीचे कॉपी ट्रेड का मोड आ गया, ठीक है, कि जी फिक्स मोड पे करना है या इसको आपने हंड्रेड परसेंट जैसे वो ट्रेड करेगा वैसे आपने करना है, ठीक है, मैग्नीफिकेशन करनी है। अब इसका क्या मतलब है? इसका भैया मतलब ये है कि फिक्स के ऊपर आप यहाँ पे अमाउंट लिख दोगे यूएसडीटी में कि जी इतने डॉलर के से ज़्यादा मेरी ट्रेड ओपन हो ही ना, कम से कम दस डॉलर है, ठीक है। तो आप यहाँ पे अगर दस लिखोगे तो वैसे मैं आपको रिकमेंड नहीं करूँगा कि आप दस करो, कम से कम बीस तीस तो आप इसको करो अगर आपने करना है, ठीक है। उसके बाद अगर आप इसके ऊपर क्लिक कर देते हो तो इसमें जो ऑप्शन है ना वो क्या है कि जो ये बंदा ट्रेड ओपन करे ना उसके कितने एक्स मेरी ट्रेड ओपन हो, ठीक है। यानी वन एक्स अगर मैं सेलेक्ट करता हूँ इसका मतलब ये कि इस बंदे ने अगर सौ डॉलर की ट्रेड ओपन की आपकी सौ की हुई, इसने हज़ार डॉलर की की आपकी भी हज़ार की हुई, तो इसका तो बैलेंस बहुत बड़ा है और इसने दिखाया भी नहीं हुआ हमें सही से बैलेंस, तो हमारे पास तो इतने पैसे होंगे नहीं, इसलिए वन एक्स तो हमने करना नहीं। तो हम इसका कर लेते हैं ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो वन, चेक करना है ना हमने, ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो वन मिनिमम है। अब ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो वन का मतलब ये कि अगर ये सौ डॉलर की ट्रेड ओपन करेगा ना आपकी दस सेंट की ट्रेड ओपन होगी, ठीक है। अगर ये एक डॉलर की ट्रेड ओपन करेगा ना आपकी एक सेंट की ट्रेड ओपन होगी, ठीक है। इसको आप जीरो पॉइंट वन भी कर सकते हो। अगर आप ये ये सौ डॉलर की ट्रेड ओपन करेगा आपकी एक डॉलर की ट्रेड ओपन होगी, लेकिन हमें नहीं पता उसका क्या सीन है, इसलिए हमने टेस्ट ही करना है वैसे भी, तो जीरो पॉइंट ज़ीरो वन कर लो, ठीक है। तो आप ये वाली ऑप्शन को चूज़ ना करो, ये वाली ऑप्शन को चूज़ कर लो, जीरो पॉइंट ज़ीरो वन कर लो, ठीक है। बहुत बड़ी भी इसकी अमाउंट होगी ना तो आपकी ट्रेड यही होगा दो चार डॉलर की ओपन हो जाएगी, इससे ज़्यादा की नहीं होगी। हमने अभी इसको टेस्ट करना है।
उसके बाद अगर आप एडवांस पे क्लिक करते हो यहाँ पे, यहाँ पे आपको ये आपका पेयर नज़र आ रहा है, ठीक है, मार्जिन फॉलो बाय ट्रेडर, इसके ऊपर क्लिक करो। एवरेज जो है ना, इस पर क्लिक करो, आगे आ रहा है कि जी फ्यूचर की सेटिंग जो आपने की हुई है वो यूज़ करनी है, ठीक है, स्पेसिफाइड लेवरेज यूज़ करनी है या कि जो वो यूज़ कर रहा है, जैसे वो फिफ्टी एक्स यूज़ कर रहा है बंदा, ठीक है, एक डॉलर की ट्रेड ओपन हो तो पचास डॉलर की इक्वल हो। अब मसला ये कि जब वो माइनस में जाती है आपका अकाउंट जीरो हो जाता है, उसके बाद बैलेंस वादू पड़ा हुआ होता है, वो बचत हो जाती है, वो मजीद पैसे डाल लेता है, ठीक है। अब इस पॉइंट के ऊपर आके कॉपी लीवरेज करोगे सेम उसकी वाली होगी, ठीक है। इस पॉइंट, अब फ़ायदा भी इसमें ज़्यादा हो सकता है आपको, लेकिन इस पॉइंट पे आके आप कुछ ऐसा कर सकते हो कि आप जो आपको लगता है ना अकाउंट जीरो हो जाएगा या बड़ा मसला हो जाएगा, ठीक है, तो वो आप उससे बच सकते हो। आप चूज़ करो स्पेसिफाइड लेवरेज, मैं इसके ऊपर चला गया, पूछ रहा है कि यार शॉर्ट, यानी कि शॉर्ट क्या होता है कि सेल की ट्रेड, और लॉन्ग क्या होता है बाय की ट्रेड, ठीक है, इन दोनों के लिए लेवरेज सेलेक्ट कर सकते हो आप। इसके ऊपर क्लिक कर लेता हूँ, ठीक है। अब इसमें हंड्रेड एक्स तक लेवरेज आ रही है, ठीक है। अब आप वन एक्स से स्टार्ट करो, मैं यही बोलूँगा आपको, फाइव एक्स भी कर सकते हो लेकिन वन एक्स से स्टार्ट करो, क्योंकि देखो हमने चीज़ों को भी टेस्ट भी करना है और कम से कम रिस्क के ऊपर करना है, ठीक है। कल को हम दो, दो एक्स से या फाइव एक्स तक हम कर सकते हैं। अब एक और मैं चीज़ बता दूँ, इसमें जो स्पॉट की कॉपी ट्रेडिंग है ना, स्पॉट में ना इतने ज़्यादा ट्रेडर हैं नहीं, ट्रेडर है सारे आपके फ्यूचर्स के अंदर, क्योंकि इसी में इनको फ़ायदा है, ठीक है, आपका भले फ़ायदा हो ना हो, इनको फ़ायदा है। तो फ्यूचर के अंदर आपके जब ट्रेडर बहुत ज़्यादा हैं तो आप स्पॉट में मिल नहीं रहा बंदा, तो आप ये वाली लेवरेज यूज़ करके ना वन की आप इसको स्पॉट की तरह कर सकते हो। आपको पता है अगर लेवरेज वन यूज़ कर ली जाए तो आप फिर लिक्विडेट होने के कोई चांस नहीं होते, ठीक है। तो आप अभी चेक करने के लिए जो है ना आप इसको कंफर्म पे क्लिक कर दो, आपने वन चूज़ कर ली, ठीक है। उसके बाद जो शॉर्ट की पोजीशन है इसके लिए भी आप देखो इसको बढ़ा भी सकते हो आप जितनी मर्जी, ऑप्शन इन्होंने सारी दी हुई है हंड्रेड एक्स तक, जितनी ज़्यादा करोगे उतना ज़्यादा फायदा भी हो सकता है और उतनी जल्दी बैलेंस भी आपका जीरो हो सकता है। नीचे आपको कह रहा है एंटर कॉपी लिमिट, इसमें आप लिमिट लगा सकते हो कि यार जैसे मान लो आपके पास सौ डॉलर पड़े हैं ना, तो आप कहते हो नहीं यार मैं ये ना हो कि मेरे सौ के सौ चले जाएँ या सारे यूज़ हो, मैं तीस डॉलर यूज़ करना चाहता हूँ, तो आप यहाँ पे तीस लिख दो, आप यहाँ पे सौ लिख दो, मतलब मेरे पास अगर हज़ार है, जैसे मेरे अकाउंट के अंदर वैसे तो काफ़ी पड़े हैं लेकिन मैंने फ्यूचर्स के अंदर हज़ार ही किए हैं और सौ ही किए हैं, तो मैं यहाँ पे जो है ना फिफ्टी लिख देता हूँ, आपकी मर्ज़ी है वो, ठीक है, अपने अमाउंट के हिसाब से मिनिमम जो है ना दस आपने लिखना ही लिखना है, ठीक हो गया। अब नीचे आपको ऑप्शन आ जाती है यहाँ पे रिस्क मैनेजमेंट की, ठीक है, रिस्क मैनेजमेंट के अंदर आ जाओ, यहाँ पे आप स्टॉप लॉस टेक प्रॉफिट लगा सकते हो, ठीक है। तो टेक प्रॉफिट जो है ना वो तो आप लगा लो, कोई मसला नहीं, आपने जो आपकी ट्रेड ओपन है वन डॉलर की है तो आप वन परसेंट लगाओगे तो एक सेंट में बंद हो जाएगा, दस डॉलर की ट्रेड ओपन है एक परसेंट लगाओगे तो दस सेंट प्रॉफिट में बंद हो जाएगा, सौ डॉलर की ट्रेड है तो एक डॉलर एक परसेंट लगाओगे तो वो जैसे ही एक डॉलर प्रॉफिट होगा बंद हो जाएगा अगर वन परसेंट लगाते हो तो, ठीक है। वो आपकी मर्जी है, जितना मर्जी टू परसेंट लगा लो, जितना मर्जी लगा लो कि यार इतना प्रॉफिट हो जाए, अगला बंदा बंद करे ना करे, मेरा यहाँ पे बंद हो जाए। स्टॉप लॉस एक ऐसी चीज़ है जिसका लगाने का फ़ायदा भी है और लेकिन ज़्यादातर नुकसान भी हो जाता है कि आपने स्टॉप लॉस लगाया जी वन परसेंट, ठीक है, वन परसेंट तो कभी ना लगाना कि जैसे ही वो वन परसेंट माइनस जाएगा आपका बंद होता जाएगा बार बार, ठीक है। तो स्टॉप लॉस को आप यूँ लगा सकते हो कि यार मेरे सौ डॉलर है ना बीच में पड़े हुए, तो अगर मेरे पचास डॉलर माइनस हो जाए ना तो फिर ये बंद हो जाए, या मेरे तीस डॉलर यहाँ पे माइनस हो जाए ना, तीस परसेंट मेरी अमाउंट चली जाए लॉस में, तो ये बंद हो जाए, बजाय इसके कि मेरा सारा अकाउंट जीरो हो जाए। तो इस तरह आप अपने अकाउंट को बचा भी सकते हो, ठीक है।
लेकिन आग अगर तो आपने अमाउंट ही पूरी पूरी रखी है ना, बीच में पचास डॉलर, सत्तर डॉलर, तीस डॉलर, टेंशन नहीं, आप चाहते हो यार मैं इससे खेलना चाहता हूँ, तो फिर चाहे एस एल को आप ना भी यूज़ करो, ठीक है। क्यों? क्योंकि ये तीस परसेंट पे आके आपका लॉस बुक करा दे के आपको साइड पे कर देगा, और हो सकता है ये माइनस पचास परसेंट पे आपकी ट्रेड जाके वापस भी आनी हो, ठीक है। तो इसीलिए इसका फ़ायदा भी होता है और नुकसान भी होता है। मैक्सिमम यूएसडीटी इधर इसने देखो पचास हज़ार लिख दिए, इतने तो होते नहीं हमारे पास, तो इसमें भी आप लिख दो जी, जैसे आपका सौ डॉलर पड़े हैं जिसके आप ट्रेड करना चाह रहे हो मैक्सिमम जो यूज़ हो पाए, तो जी पचास ही लिख दो, ठीक हो गया। इसको जो है ना आप कंफर्म हमने कर दिया। अब इसको हम फॉलो कर लेते हैं, हमने फॉलो का बटन क्लिक कर फिक्स हमने कर दिया, दो परसेंट प्रॉफिट हो तो बंद हो जाए, और मैक्सिमम फिफ्टी ही है हमारे। जी गोट इट इसको कर देते हैं, और अब यहाँ पे जो है ना हमें शो होना शुरू हो जाएगा। मैंने ये पहले मैं जो टेस्ट कर रहा था, मैंने बंदा एक ज्वाइन किया था और अभी तक इसने कोई ट्रेड नहीं ओपन की, ठीक है। अब इसको भी देख लेते हैं कि ये ट्रेड ओपन करता है नहीं करता, ठीक है। अब वो जो मैंने आपको बताया था ना कि इनकी ट्रेड्स हमने देखनी होती है, वो हमने अभी चेक नहीं की, वो हम देख लेते हैं। यहाँ पे कैंसिल भी हम इसको कर सकते हैं, मसला नहीं है। जो प्रॉफिट होगा उसका दस परसेंट ये लेगा, ठीक है। लॉस होगा, लॉस का कोई नहीं, लॉस आपका या प्रॉफिट जो है ना जो होगा उसमें दस परसेंट जाएगा। अब ऑर्डर पे क्लिक करो, यहाँ पे इसकी ऑर्डर चेक कर लेते हैं। करंट ऑर्डर इसके शो नहीं हो रहे, हिस्ट्री इसकी शो हो रही है, ठीक है। तो हमें इसलिए पता नहीं चलेगा आजकल ये ट्रेड कर रहा है नहीं कर रहा। फ्यूचर की कॉपी ट्रेडिंग आपको सारा पता चल चुका है, लेकिन वीडियो भी लंबा हो चुका है। अब ये स्पॉट की जो है ना देख लो, बाकी आपको मेन चीज़ समझ आ गई है, ठीक है। इसका भी वही सीन है कि देखो बंदे की यहाँ पे रोई शो हो रही है, तीन हफ्ते का जो प्रॉफिट आ रहा है सिर्फ और सिर्फ चार डॉलर, हंड्रेड परसेंट इसका ये है, ठीक है। और इतने सारे लोगों ने इसके साथ पैसे लगाए हैं और सिर्फ और सिर्फ चार डॉलर यहाँ पे प्रॉफिट शो हो रहा है। टोटल प्रॉफिट एक सौ बत्तीस डॉलर शो हो रहा है, जबकि आठ लाख की अमाउंट लगी हुई है। तो देखो स्पॉट में ये सीन होता है, असल चीज़ तो स्पॉट है ना, लेकिन इसमें भी ये लोग क्या करते हैं, लॉस में जाता रहता है जाता रहता है, उसको बंद ही नहीं करते जब तक प्रॉफिट में नहीं आ जाता, ठीक है। बाकी प्रोसीजर इसका भी सेम ही है, ठीक है। इसमें भी एक बंदे को जो है ना हम करके देख लेते हैं, इसका तो बड़ा कम प्रॉफिट है, आगे कर लेते हैं थोड़ा सा बंदा, इसका जीरो शो हो रहा है, इसका भी जीरो शो हो रहा है। देखो ना स्पॉट के अंदर इतने कोई बंदे ना शो हो नहीं रहे, ठीक है। और अगर आपने करना है ना, अब इसकी देखो प्रॉफिटेबल ट्रेड इसकी सिर्फ और सिर्फ तैंतीस परसेंट है, ठीक है। प्रॉफिट तो हुआ है, इसकी जीरो परसेंट है, इसकी ये की नहीं, इसकी हंड्रेड परसेंट, लेकिन इसका प्रॉफिट बहुत कम है। क्या फ़ायदा कि इतना कम प्रॉफिट है। अब इसका पैंतालीस डॉलर प्रॉफिट है और चार लाख की अमाउंट है, ठीक है। तो इसके अंदर वैसे भी आजकल लोगों को कोई नीचे गए हुए हैं तो माइनस में चल रहे हैं लोग। इसका हंड्रेड परसेंट है लेकिन दो लाख की अमाउंट है और प्रॉफिट चेक करो इसका तीन हफ्ते का सिर्फ और सिर्फ बत्तीस डॉलर है, ठीक है। टोटल आठ सौ डॉलर प्रॉफिट इसको हुआ है। तो बजाय स्पॉट के आप फ्यूचर वाली ही कॉपी ट्रेडिंग के अंदर जाके वन एक्स यूज़ करके उसको स्पॉट समझ के कर सकते हो, क्योंकि वहाँ पे लोग कर रहे हैं, कुछ ना कुछ तो मिलेगा, ठीक है। लेकिन फिर भी अगर आपने करनी है तो इसमें आप कर सकते हो। जैसे फ़र्ज़ करो कि करने के लिए हम चेक कर लेते हैं, ये बंदे पे हम आगे पाँच सौ बंदों ने इसको पहले ज्वाइन किया हुआ है, तो इसको तो हम कर नहीं सकते ज्वाइन, ठीक है। हम जो है ना वो चेक करने के लिए पहले वाला बंदा ही देख लेते हैं, हालांकि इसका प्रॉफिट वगैरह बहुत कम है, ठीक है। इसके ऑर्डर चेक कर लो, अभी इसके करंट रेट चल रही है, इसने शो कराई हुई है, देखो सारी माइनस में जा रही हैं नीचे वाली, ठीक है। और कितने कितने अट्ठाईस परसेंट माइनस में, इक्कीस परसेंट माइनस में, ये सिक्सटी टू परसेंट माइनस में केक जा रहा है, ठीक है। इस चीज़ को देख के पता क्या लग रहा है कि इस पता नहीं ये बेचारा कब से फंसा हुआ है, ठीक है। लेकिन हमें फंसाने के चक्कर में ये फुल जिस पे लिखा हुआ है ना वो नहीं हो सकते बंदे, ठीक है। जैसे ये बंदा है, इसको क्लिक कर लेते हैं, ये ज़रा थोड़ा बेहतर लग रहा है। अब इसके कॉपी के ऊपर क्लिक करो, अंदर भी जो है ना फिक्स और मैग्नीफिकेशन आप कर सकते हो, क्योंकि आपने अमाउंट ही लगानी है तो आप फिक्स कर सकते हो कि यार मेरे जो है ना गिनती के पचास डॉलर इसके अंदर लगे, उससे ज़्यादा मेरे ना लगे। नीचे रिस्क मैनेजमेंट में वही टेक प्रॉफिट स्टॉप लॉस, इसमें स्टॉप लॉस ना लगाना, क्योंकि इसमें अगर आप स्टॉप लॉस लगाओगे वो स्टॉप में कॉइन को माइनस में जो है ना बंद कर देगा, वो ना लगाना। मैक्सिमम पे फिर लिमिट लगा दो आप, जो भी आपने लगानी है सौ डॉलर लगा दो। ये स्पोर्ट है, इसमें कोई वो वाला मसला नहीं है। लेकिन मसला तब हो जाता है कि आपने जब कोई कॉइन खरीदा होता है, जब वो माइनस में होता है आप उसको सेल नहीं करते, लेकिन इन्होंने खरीदा हुआ है वो माइनस में जाएगा, ये लोग सेल कर देंगे। जैसे आपका अगर अजान हो गई यार, चलो यार हो गई अजान। अच्छा वीडियो वैसे ज़्यादा ही लंबा हो गया, लेकिन ये कि जो चीज़ें इसने इसमें आपने सीख ली है ना, आने वाले टाइम में फ्यूचर ट्रेड और कॉपी ट्रेडिंग की जो हकीकत मैंने बता दी, मेरे ख्याल से काफ़ी सारे लोगों ने ये नहीं बताई होगी, लेकिन कुछ मैंने वीडियोज़ देखे थे, उन्होंने बताई थी, मुझे देख के बड़ी खुशी हुई कि यार लोग सच भी बताते हैं, अगर कोई अच्छी चीज़ बता रहे हैं साथ उसमें जो नेगेटिव पॉइंट है वो भी बता रहे हैं, ठीक है। तो स्पोर्ट का इसका आप देख लेना। अब इसके अंदर पीछे एक चीज़ रह जाती है बॉट्स। यार देखो बॉट्स के बारे में मैं खुद बोलूँगा यार वो बेहतर है इनके, ठीक है। और अगले ही वीडियो के अंदर इंशाल्लाह इनके बॉट्स को हम कवर करेंगे। इसके अंदर बड़ी कमाल की चीज़ें हैं, सेटिंग भी दूसरों की कॉपी कर सकते हो आप, ठीक है। लेकिन मैं खुद कोशिश करता हूँ सेटिंग बनाने की, सेटिंग वगैरह मैं क्रिएट करूँगा और मैं आपसे सेटिंग शेयर करूँगा, ठीक है। आप जस्ट उस सेटिंग को कॉपी करोगे वो मामला ओके हो जाएगा, ठीक है। बाकी देखो जिस तरह हम सुनते हैं ना कि यार ये तो येस ही हो जाएगा, येस कुछ नहीं होता भाई, वही स्ट्रगल होती है हर किसी में। जैसे क्रिप्टो नीचे गई हुई है तो आपकी हर चीज़ ही जो है ना माइनस में जा रही होती है, लिक्विडेट हो रहे होते हैं, फ्यूचर में भी आप स्पोर्ट में भी आप फंसे हुए होते हो, तो इतना जो है वो है नहीं। हाँ लेकिन आपने सेफ तरीकों से चलना है। अब आप सोचोगे कि यार ये अगर कॉपी ट्रेडिंग या फ्यूचर ट्रेडिंग इतनी रिस्की है तो साकी भाई सोल्यूशन क्या है? तो वही सोल्यूशन वही है जो मैंने आपको स्पोर्ट ट्रेडिंग का खास तौर पे जो मैंने वीडियोस में बताया हुआ है। आप अगर लिखोगे crypto SaQi spot trading strategy, तो मैंने तीन चार इसके ऊपर वीडियो बनाए हुए हैं, और जो कि बिल्कुल सिंपल यही है। ये फ्यूचर वाले और स्पोर्ट वाले यहाँ पे भी जो ट्रेडर है ना, एक्सपर्ट जो बने बैठे हैं, है नहीं ये, ये भी क्या कर रहे हैं, ये भी वही वाली स्ट्रेटेजी लगा रहे हैं कि हर कॉइन को जो है ना वो खरीदते रहते हैं, खरीदते रहते हैं, जैसे वो नीचे जाता रहता है, जैसे ऊपर जाता है प्रॉफिट हो जाता है। और फ्यूचर में भी यही कर रहे हैं। तुम लोगों में से जितने लोगों ने Bitget के ऊपर कॉपी ट्रेडिंग की है, जो भी उनको नुकसान हुआ है, लॉस हुआ है, वो नीचे बताना, और जिन लोगों को इससे फायदा हुआ वो भी बताना। बॉट्स वाली वीडियो के लिए रेडी रहना। इन लोगों ने अभी तक ज्वाइन नहीं किया तो भाई एक डॉलर के जो Shib है ना डेढ़ लाख, वो पकड़ लो, ज्वाइन कर। तो ये सारा आपने कर लिया। अब इसके बाद आपने करना क्या कि जिस तरह मैंने आपको बताया है ना कि जो बंदा इसमें अपना थोड़ा माइंड यूज़ कर सकता है वो उसको करे, लेकिन एक बात माइंड में रख लो, कम से कम अमाउंट के ऊपर करना है, ठीक है। क्योंकि देखो जो मर्जी हो जाए, हमने कभी भी इसको ये नहीं समझना कि लो जी रिस्क नहीं है इसके अंदर, हमेशा रिस्क रहेगा, ठीक है। प्रॉफिट से ज़्यादा मैं लॉस पे फोकस कर रहा होता हूँ, क्योंकि मुझे पता है अंदर की हकीकत कि यार लोग इसमें लॉस करवा रहे हैं। भाई हकीकत को जानो, मुझे शर्म नहीं आ रही इस बात को कहने में कि हम यूट्यूबर, एक्सचेंजेस वाले और हम मार्केटर्स बहुत पैसा कमा रहे हैं, यकीन कर लो, लेकिन तुम लोग लॉस करवा रहे हो, तो नो मोर। इन चीज़ को आपने समझना है और जिस तरह आपको प्रॉफिट हो रहा होगा उस तरह करके आपने इसको करने की कोशिश करनी है। और जिस बंदे को बिल्कुल समझ नहीं आ रही तो जो मैंने तरीका बताया उसको भी आप फॉलो कर सकते हो, ठीक है। लेकिन कम से कम अमाउंट लगाना, क्योंकि कुछ टाइम बाद ये भी पता चला तो देखो इसमें भी ये चीज़ है कि मार्केट हमारे अगेंस्ट जब जाएगी तो ज़्यादा लॉस हो सकता है, ठीक है। बाकी इसके बारे में जो भी सवाल हो, जो भी क्वेश्चन हो, कमेंट्स के अंदर जरूर पूछना, ठीक है। और नेक्स्ट वीडियो इंशाल्लाह किसके ऊपर बनाई वो भी आप बताना। बाकी इसका ना कंप्लीट tutorial भी अक्सर लोग कह रहे थे Bitget का, तो वो भी इंशाल्लाह मैं बना के जल्द ही कोशिश करूँगा यार, ठीक है। दुआ में याद रखना, अल्लाह हाफिज़।